सत्ता की लाल्सा सबके हुर्दे को घेरे रहती है। तते एक विक्ति अपना एक राश्ट निर्मित करने का प्रैत्न अवश्य करता है। फिर वो राश्ट कुफुरु राश्ट की भांती बहुत बड़ा हो या फिर अपने परिवार तक सीमत हो। वो सत्ता प्राप्त करने का प्रयास अवश्य करता है, किन्तो सत्ता का वास्तविक रूप क्या है? क्या हमने कभी विचार किया है? एक मनुष्य जितने अधिक लोगों के जीवन को प्रभावित कर सके, जितने अधिक लोगों के जीवन की स्वतंतरता पर अंकुष रख सके, उतनी ही अधिक सत्ता का अनुभव करता है वो सत्ता का वास्तविक रूप ही है अन्ने के जीवन पर स्वयम का प्रभाव किन्तु क्या वास्तविक प्रभाव प्रेम, दया, करुणा और धर्म से निर्मित नहीं होता जब भी मनुष्य का ठोड़ता और धर्म से सत्ता प्राप्त करने का प्रेत्न करता है तब वो दूसरों के हृदय में विरोध अथ्वा विद्द्रोह को जन देता है और परिणाम, परिणाम कुछ इस प्रकार हाँ, कुछ समय के लिए वो स्वैम को प्रभावी और शक्तिशाली अवश्य पाता है किन्तु वो वास्तविक सत्ता नहीं यही कारण है कि ब्रिगू और वशिष्ट जैसे रिश्यों की आज भी पूजा की जाती है रावन और हिरन्य कश्यप की नहीं इस पर तो आप विचार अवश्य करें